Hello everyone, I am Abhinay Sharma and today I am going to teach you Animals in Prison by Jawaharlal Nehru. सबसे पहले हम लोग ऑथर के बारे में जानेंगे। Jawaharlal Nehru, India's first prime minister, was popular among the children as Chacha Nehru. जैसा कि यहाँ दिया गया है कि ये Jawaharlal Nehru जो थे वो इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे और बच्चों के बीच ये चाचा नेहरू के नाम से प्रसिद्ध थे। He was a man of rare sensitivity, और ये एक ऐसे मनुष्य थे जो रेयरली ही मिल पाते हैं, मतलब सेंसिटिविटी के मामले मामले में अगर देखा जाए तो इनके जैसा सेंसिटिव इंसान बहुत कम ही मिल पाता है। Educated at Harrow and Cambridge University, इनका जो एजुकेशन हुआ था वो हैरो और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में हुआ था। He became a barrister after studying natural science and law and returned to India in 1921. और कहा जा रहा है कि वो बैरिस्टर बन गए थे अपने नेचुरल साइंस और लॉ की पढ़ाई के बाद और इंडिया वो लौट आए थे 1921 ईस्वी में। Deeply influenced by Mahatma Gandhi, और महात्मा गांधी से ये बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड थे, प्रभावित थे। ही ज्वाइंड इंडियन पॉलिटिक्स, इन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया and soon emerged as a leader of the country's youth, और बहुत जल्द ही जो कंट्री के जो युवा थे, युवा लोग थे, उनके ये लीडर बन गए। However he was not a mere politician, वो मात्र एक पॉलिटिशियन ही नहीं थे, he was also a dreamer, वो एक ड्रीमर भी थे। ड्रीमर कहते हैं जो स्वप्न ज़्यादा देखते हैं, मतलब कि अपने फ्यूचर को लेकर के या देश के फ्यूचर को लेकर, तो वो इसी तरह के इंसान थे। आइडियलिस्ट थे, आइडियलिस्ट कहते हैं आदर्शवादी को, और ह्यूमनिस्ट भी, ह्यूमनिस्ट मतलब मानवतावादी, एंड आर्टिस्ट, और साथ साथ आर्टिस्ट भी थे, इन वर्ड्स एज वेल, अपने शब्दों के हिसाब से। मतलब ये हुआ कि वो जो भी कुछ लिखा करते थे वो इतना आर्टिस्टिक होता था कि पढ़ करके लगता था कि हाँ सच में किसी अच्छे इंसान के द्वारा लिखा गया है। His works an autobiography, the discovery of India, glimpses of world history and letters from a father to his daughter. इनका जो इम्पोर्टेंट वर्क्स है जो इन्होंने लिखा है उसमें an autobiography, the discovery of India, glimpses of world history and letters from a father to his daughter, ये सब बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और रिमार्केबल, ये असाधारण माना जाता है, मतलब सिंपली कोई इस तरह की रचना को नहीं कर सकता है, नहीं लिख सकता है। For a rare vigour and beauty, मतलब ये हुआ कि जिन इन्होंने जो लिखा इन सब वर्क्स को, चाहे वो एन ऑटोबायोग्राफी हो या डिस्कवरी ऑफ इंडिया हो या ग्लिम्सेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री हो या फिर Letters from a father to his daughter हो, ये सारा जो है ये बहुत ही खूबसूरत ढंग से लिखा गया है। They establish him as a master of English prose और इन सभी रचनाओं के अनुसार अगर कहा जाए तो इन सारी रचनाओं ने इनको एक तरह से इंग्लिश प्रोज का मास्टर बना दिया। मतलब इन सारी रचनाओं को पढ़ने के बाद ही लोगों को लगा कि ये सच में इंग्लिश में कहानियाँ वगैरह बहुत अच्छी लिख सकते हैं। While in prison before independence he read books, observed nature, dreamed at times and wrote in his powerful and poetic style about all that he thought and felt. और जब ये प्रिजन में थे, मतलब जेल में थे, इंडिपेंडेंस से पहले की बात है, वो बुक्स पढ़ा करते थे, वहाँ जेल में बैठ कर के ऑब्जर्व करते थे वहाँ की नेचर को, प्रकृति को, मतलब जेल के आसपास का जो प्रकृति हुआ करती थी। ड्रीम्ड एट टाइम्स मतलब कि स्वप्न भी देखा करते थे कि किस तरह से हमारे देश को आज़ाद करना है या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। And wrote in his powerful and poetic style, और अपने पावरफुल पोएटिक स्टाइल में लिखा भी करते थे। पोएटिक स्टाइल का मतलब क्या हुआ? कविताओं की रचना करने का जो तरीका होता है वो बहुत ही खूबसूरत होता है, और उसी तरीके से वो अपना प्रोज भी लिखा करते थे और हर चीज़ को जो वो, जो भी वो महसूस करते थे उन सारी चीज़ों को वो लिख दिया करते थे। His elegant poetical prose is best captured in his autobiography. और इनका जो ऑटोबायोग्राफी है उसमें इनका पोएटिकल प्रोज जो है वो बहुत ही अच्छे से जो है दिखता है। मतलब पोएटिकल प्रोज का मतलब ये हो गया कि ऐसी कहानी जो कविता के अंदाज में कही जाए, मतलब कि कविता और कहानी दोनों का मिश्रण देखने को मिलता है इनके ऑटोबायोग्राफी में। The following extract taken from an autobiography, अभी जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो लिया गया है एन ऑटोबायोग्राफी से ही लिया गया है। रिवील्स, और वो रिवील करता है, बतलाता है किस चीज़ के बारे में, तो नेहरूज लव फॉर नेचर, कि नेहरू जी का जो प्यार था नेचर के प्रति उसके बारे में। It is remarkable how he derives pleasure from watching different animals and gives respect even to the tiniest animals. और ये सच में रिमार्केबल है कि किस तरह से वो जो है अलग-अलग जानवरों को देखकर खुश हो जाते हैं और यहाँ तक कि जो सबसे छोटा-छोटा जीव है उसको भी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं इस कहानी में। The piece is a wonderful example of live and let live. और यहाँ कहा यह भी गया है कि पीस मतलब शांति जो है वो एक उदाहरण है जियो और जीने दो का। तो अब चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं। Animals in Prison मतलब क्या हुआ? जेल में जानवर। मतलब जानवर का मतलब ये नहीं कि बहुत बड़े खूंखार जानवर ही होंगे, छोटे-छोटे जीव जंतु भी हो सकते हैं।
For four for fourteen and a half month यहाँ पे कहा जा रहा है कि लगभग साढ़े चौदह महीने। I lived in my little cell ये अपने छोटे से सेल में, सेल कहते हैं, जेल का जो छोटा सा कमरा हो गया और room. In the Dehradun jail, Dehradun gaol. यहाँ पर गोल का मतलब हो गया जेल। देखिए, ये लगभग चौदह महीने और एक और हाफ महीना मतलब पंद्रह दिन लगभग, वो अपने छोटे से सेल में मतलब रूम में, जेल का जो रूम होता है उसमें रहे। कहाँ? तो देहरादून में। तो देहरादून जेल की बात हो रही है, उसी जेल में वो बंद थे लगभग साढ़े चौदह महीने। And I began to feel as if I was almost a part of it. और फिर उन्होंने वहाँ रहते रहते अपने आप को वहाँ का ही एक अंग मान लिया, वहाँ का एक हिस्सा मान लिया। I was familiar with every bit of it. और फिर वो कहते हैं कि ये जो है वहाँ के हर एक चीज़ से जो है फैमिलियर हो गए थे, परिचित हो गए थे। I knew every mark and dent on the white washed walls. और यहाँ तक कि जो वाइट रंग से पेंट किया हुआ दीवार था उस पर जितना भी डेंट था, मार्क था, धब्बा था, उन सारे चीज़ों से ये परिचित थे। हर चीज़ को वो जानते थे अच्छी तरीके से, मतलब कोने कोने से वो वाकिफ़ थे। And on the uneven floor and the ceiling, यहाँ तक कि जो फर्श था, ज़मीन था, जो अनइवन था मतलब उबड़ खाबड़ था, उससे भी वो अच्छे तरीके से परिचित थे। हर जगह के बारे में हर कुछ मालूम हो चुका था उतने समय में। और यहाँ तक कि जो सीलिंग था, सीलिंग मतलब छत जो होता है, with its moth eaten rafters. अब देखिए रैफ्टर्स क्या होता है, तो कड़ी को कहते हैं जो छत को होल्ड करता है उसको गिरने से बचाने के लिए, धरन कड़ी वगैरह आप लोग जानते होंगे। तो उसको जो खा जाता है घून वगैरह, तो वैसा ही मतलब कि कहा गया है कि moth eaten moth eaten rafters मतलब कि घुन खाया हुआ जो है लकड़ी वगैरह जो था ऊपर सीलिंग में, उन सबसे वो परिचित थे। In the little yard outside, और जो बाहर में छोटा सा यार्ड था, I greeted little tufts of grass. अब ध्यान दीजिए कि बाहर में एक छोटा सा यार्ड था जहाँ पर लोग टहल वगैरह सकते थे। तो वहाँ पे क्या करते थे ये, तो देखते थे कि वहाँ पे छोटे छोटे घास के गुच्छे वगैरह उगे हुए थे, तो उन सबको भी ये ग्रीट करते थे, अभिवादन करते थे कि हाँ ये प्रकृति का क्या है, एक बहुत ही अच्छा अंग है।
And bits of stone as old friends, यहाँ तक कि घास हो या फिर पत्थर हो, हर एक प्राकृतिक वस्तु को वो अपना दोस्त मानते थे। I was not alone in my cell, ये कहते हैं कि ये अकेले नहीं थे अपने सेल में। For several colonies of wasps wasps and hornets lived. अब देखिए वैप्स और हॉर्नेट्स जो होते हैं वो छोटे छोटे जीव होते हैं, कीड़े फतंगे को कहते हैं। तो उन सब की कॉलोनीज बनी हुई थी, मतलब बहुत सारे छोटे छोटे कीड़े फतंगे जो है वो झुंड में रहा करते थे उस सेल में। तो इसीलिए ये कहते हैं कि ये वहाँ अकेले नहीं थे। There and many lizards found a home behind the rafters, और बहुत सारे जो छिपकलियाँ थी वो भी कड़ी के पीछे अपना घर बना करके रहती थी। Emerging in the evenings in search of prey, और शाम में निकलती थी शिकार की तलाश में। If thoughts and emotions leave their traces behind in the physical surroundings, the very air of that cell must be thick with them and they must cling to every object in that little space. यहाँ पे कहते हैं राइटर कि अगर मान लीजिए कि विचार जो होती हैं हमारे अंदर की या संवेदनाएँ जो हैं, अगर वो अपना छाप छोड़ दे कहीं भी, मान लीजिए फिजिकल सराउंडिंग्स में, फिजिकल सराउंडिंग्स मतलब कि हमारे आसपास का जितना भी वातावरण है उसमें अगर हमारा विचार छोड़ दिया जाए तो क्या होगा कि वो उस जगह पर रहने वाले हर एक वस्तु से क्या होगा, चिपक जाएगा। जैसे मान लीजिए हम लोग किसी चीज़ के बारे में सोचेंगे और उस विचार को सोचते ही क्या होता है कि हमारे सामने वो सीन आ जाता है। तो ऐसा ही यहाँ पे राइटर कह रहे हैं कि अगर विचार को छोड़ दिया जाए इस वातावरण में, जेल का जो सेल है, रूम है, उस रूम के वातावरण में अगर उनका विचार छोड़ दिया जाए तो उनका विचार क्या होगा, जैसे हवा हर चीज़ से चिपक जाता है वैसे ही उनका विचार जो है दीवार के हर एक चीज़ से, हर एक जीव जंतु जो वहाँ पे रह रहे हैं उनसे चिपक जाएगा, मतलब उनके पास ही रहेगा। सेकेंड पैराग्राफ देखते हैं। I had better cells in other prisons, कि दूसरा जहाँ भी जेल वगैरह में ये रहे वहाँ इनको अच्छा रूम्स वगैरह मिला। बट इन देहरादून, लेकिन देहरादून में क्या है तो I had one privilege, एक प्रिविलेज इनको मिला, एक फ़ायदा हुआ, वो क्या तो which was very precious to me, और वो बहुत ही मूल्यवान था इनके लिए। वो था क्या तो आगे देखेंगे। The gaol proper was a very small one and we were kept in an old lockup outside. देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो जेल का जो सराउंडिंग वगैरह था वो बहुत छोटा था, उतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं था, और इन लोगों को एक पुराने लॉकअप में रखा गया था। लॉकअप आप लोग जानते होंगे, जेल के अंदर जो है रूम वगैरह होता है उसी को लॉकअप कहते हैं। तो इन लोगों को जो है पुराने लॉकअप में रखा गया था आउटसाइड the gaol walls, ध्यान दीजिए, but within the gaol compound, लेकिन गोल कंपाउंड के अंदर ही जो जेल का मतलब गोल, गोल मतलब जेल हो गया, तो जेल का जो कंपाउंड था पूरा बहुत बड़ा, उस कंपाउंड के अंदर जेल हुआ। अब जेल की जो दीवार है उस दीवार के बाहर एक छोटा सा ओल्ड लॉकअप था, वहाँ इन लोगों को रखा गया था। This place was so small, ये इतना छोटा जगह था, दैट कि there was no room to walk about in it, कि उसमें इतना भी स्पेस नहीं था कि उसमें चला जा सके। यहाँ पर जो रूम लिखा हुआ है there was no room to walk about, तो इस रूम का मतलब हो गया जगह, मतलब स्पेस, टहलने के लिए वहाँ पे जगह भी नहीं था। And so we were allowed, और इसीलिए इन लोगों को अलाउ किया जाता था, मंजूरी दिया गया था, मॉर्निंग एंड इवनिंग, सुबह में और शाम में, टू गो आउट, बाहर जाने के लिए, and walk up and down in front of the gate, कि वो गेट तक जो है, गेट के सामने तक जो है वो जा सकते हैं, इधर टहल सकते हैं, मतलब टहलने के लिए उनको सुबह शाम समय दिया जाता था। कारण ये था कि उस रूम में जो है ज़्यादा स्पेस नहीं था। A distance of about hundred yards, और वो जो दूरी थी जहाँ इन लोगों को रखा गया था और गेट की जो दूरी थी वो हंड्रेड यार्ड्स की दूरी थी। We remained in the gaol compound but this coming outside the walls gave us a view of the mountains. अब ध्यान दीजिए, यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये गोल कंपाउंड के अंदर ही रहते थे, मतलब जेल का जो कंपाउंड था उसके अंदर ही रहते थे, लेकिन वो बाहर जो आते थे अपने जेल के अंदर से, मतलब जिस रूम में इन लोगों को रखा गया था वहाँ से जब ये बाहर आते थे तो वो बाहर माउंटेन्स वगैरह देखते थे। जेल के कंपाउंड के बाहर माउंटेन जो होता था पहाड़ी, उसका दृश्य वहाँ से दिखाई देता था। And the fields and a public road at some distance, और बहुत ज़्यादा खेत वगैरह भी वहाँ था तो वो भी देखने को मिल जाता था। और डिस थोड़ी सी दूरी पर जो है एक रोड थी, पब्लिक रोड, तो उसका भी नज़ारा देखने को इन लोगों को मिल जाता था। This was not a special privilege for me, ये सिर्फ इन्हीं को फ़ायदा नहीं हुआ, it was common for all the A and B class prisoners kept at Dehradun. और ये फ़ायदा मतलब घूमने टहलने का जो फ़ायदा था, बाहरी दृश्य को देखने का फ़ायदा था, ये सिर्फ इन्हीं को नहीं मिला हुआ था, बल्कि ए और बी क्लास में जितने भी कैदी रखे गए थे, मतलब जेल में जितने भी कैदी थे उनको दो क्लास में बांट दिया गया था, ए और बी, उन सभी को वहाँ जाने की, टहलने की अनुमति थी। Within the compound but outside the gaol wall there was another small building called the European lock, European lockup. यहाँ पे कहा जा रहा है कि उसी गोल कंपाउंड के अंदर ही लेकिन जहाँ पर ये रहते थे मतलब वहाँ पर एक गोल वॉल मतलब दीवार जो था जेल का, उससे थोड़ा सा बाहर दूरी पे there was another small building. मतलब ये हुआ कि जेल कंपाउंड के अंदर जो है, एक तो जेल का दीवार हो गया और उस दीवार से थोड़ी दूरी पर एक यूरोपियन लॉकअप था। एक तो ओल्ड लॉकअप था और एक यूरोपियन लॉकअप था। ओल्ड लॉकअप में नेहरू जी को रखा गया था और यूरोपियन लॉकअप में किसको रखा जाता था वो आगे बताया जाएगा। This had no enclosing wall and a person inside the cell could have a fine view of the mountains and the life outside. European convicts, convicts and others kept here were also allowed to walk in front of the goal gate every morning and evening. तो यहाँ पर बतला दिया गया है कि उस यूरोपियन लॉकअप में किसको रखा जाता था, जो यूरोप से आए हुए जो कन्विक्ट्स थे, मतलब यूरोपियन दोषी जो पाए जाते थे किसी गुनाह के गुनहगार, उनको वहाँ रखा जाता था। तो उनको भी अलाउ था कि वो जेल के उस गेट के पास तक जो है वो टहल सकते थे। और एक और चीज़ बतलाया गया है कि उस लॉकअप में कोई इनक्लोजिंग वाल नहीं था, मतलब कि उसको चारों तरफ से घेरे हुए कोई दीवार नहीं था, जिस कारण से लोग जो अंदर जाते थे उसके अंदर तो वो बाहर का नज़ारा भी अच्छे से देख सकते थे। तीसरा पैराग्राफ देखेंगे हम लोग। Only a prisoner who has been confined for long behind high walls can appreciate the extraordinary psychological value of these outside walks and open views. यहाँ कहा जा रहा है कि सिर्फ एक कैदी जिसको बहुत लंबे समय तक जेल के अंदर जो है कैद करके रखा गया है, वही अप्रिसिएट कर सकता है, मतलब प्रशंसा कर सकता है किस चीज़ को, तो extraordinary psychological value of the outside walks को, मतलब कि जो बाहर टहलना हुआ प्राकृतिक दृश्य को देखते हुए, इसकी प्रशंसा सिर्फ एक कैदी ही कर सकता है जिसको बहुत लंबे समय से उस हाई वॉल के पीछे, मतलब उस जेल के अंदर रखा गया है। I loved these outings, और वो जब भी बाहर निकलते थे सुबह में शाम में टहलने के लिए, तो ये चीज़ उनको बहुत पसंद आता था। And I did not give them up even even during the monsoon, और यहाँ तक कि मानसून के समय में भी, बरसात भी होती थी तब भी ये बाहर निकल जाया करते थे देखने के लिए, वो रुकते नहीं थे। When the rain came down for days in torrents and I had to walk in ankle deep of water, बारिश चाहे कितना भी हो जाए, यहाँ तक कि घुटने तक पानी आ जाता था, तब भी वो बाहर निकल जाया करते थे, कितनी भी धार हो पानी की, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। I would have welcomed the outing in any place, और ये भी कहते हैं कि इनको जो है आउटिंग मतलब बाहर घूमना ये हर जगह पसंद है, चाहे कोई भी जगह हो इनको ये पसंद है। But the sight of the towering Himalayas nearby was an added joy, लेकिन वहाँ पर जो हिमालय का जो ऊंचाई था वो इनके लिए जो है बहुत ही ज़्यादा जॉयबल था, प्रशंसनीय था। Which went a long way to removing the weariness of prison, जो करता क्या था तो जेल में जो इनकी थकान थी उसको कम कर देता था। It was my good fortune that during the long period, ये उनका अच्छा भाग्य था कि उस लॉन्ग पीरियड में when I had no interview, जब इनको कोई इंटरव्यू नहीं देना पड़ रहा था, and when for many months I was quite alone, जब वो महीनों तक जो है अकेले थे, I could gaze at these mountains and loved, ये उन माउंटेन्स को देख सकते थे और उनको प्यार कर सकते थे। I could not see the mountains from my cell but my mind was full of them. ये अपने जेल में जब रहते थे, अपने जब रूम में रहते थे तो वहाँ से वो माउंटेन नहीं देख पाते थे, लेकिन उनके माइंड में वो हमेशा रहता था। क्या चीज़? तो माउंटेन का जो व्यू है वो। And I was ever conscious of their nearness, और इनको हमेशा उनके नज़दीकी का आभास जो है होते रहता था। And a sacred intimacy seemed to grow between us, और ऐसा लगता था कि एक लगाव है जो इन दोनों के बीच जो है हमेशा बढ़ते रहता है। किसके बीच? तो पर्वत के बीच और नेहरू जी के बीच। Flocks of birds have flown high and away, यहाँ कहा जा रहा है कि पक्षियों का जो झुंड है वो बहुत दूर चला गया, बहुत ऊंचा चला गया। इस solitary drift of cloud too has gone wandering on, यहाँ तक कि जो बादल थे, अकेले बादल, वो भी बहुत दूर चले गए हैं। And I sit alone with Chingting peak, और मैं अकेले जो हूँ यहाँ चिंग टिंग पीक के साथ खड़ा हूँ, बैठा हुआ हूँ। टावरिंग बियॉन्ड, जो कि बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं है, मतलब कि चिंग टिंग पीक के आसपास हैं। We never grow tired of each other the mountain and I, और हम लोग कभी भी जो है एक दूसरे से जो है वो टायर्ड नहीं होते हैं, थकते।
तो इस पोएम को पढ़कर ऐसा लग रहा है कि यहाँ नेहरू जी बतला रहे हैं कि किस तरह से जो है पक्षियों का झुंड दूर चला गया है। अब जो बादल वगैरह थे वो भी चले गए हैं और अकेले ये चिंग टिंग पिक जो थोड़ा दूरी पर है उसके साथ बैठे हुए हैं और दोनों एक दूसरे से न माउंटेन न ये कभी थकते नहीं हैं। आगे फोर्थ पैराग्राफ में बताया गया, I am afraid I can not see with the poet Li Tai Po that I never grew weary even of the mountain, but that was a rare experience and as a rule I found great comfort in its proximity. यहाँ पोएट कह रहे हैं कि ये थोड़ा सा डरते हैं कि ये एक तरह से जैसे पोएट जो है ली ताइपो मतलब कि देखते हैं नेचर को, उस तरीके से ये जो है कम्प्लीटली जो है अगर देखा जाए तो थकते नहीं है मतलब माउंटेन से। और कहते हैं कि ये सच में बहुत ही रेयर एक्सपीरियंस है और एक रूल की तरह अगर देखा जाए तो इनको बहुत ज़्यादा मज़ा आता है इन माउंटेन्स को देखने में। Its solidity and calm looked down upon me with, और इसका जो सॉलिडिटी है मतलब पहाड़ का जो कठोरता है या उसका जो शांति भरा लुक है, जो ये मतलब कि जो देखता है नेहरू जी को, wisdom of a millions years and mocked at my varying moods and soothed my fevered mind. यहाँ पे कहा गया है कि पहाड़ जो है वो नेहरू जी को देखता है, नेहरू जी पहाड़ को देखते हैं, और नेहरू जी को जब पहाड़ देखता है तो वो इस तरह से देखता है कि ऐसा लग रहा हो कि वो अपने मिलियन ईयर्स मतलब लाखों सालों का जो बुद्धि है उससे इस इनको देख रहा हो, और इनके ऊपर जो है इनका जो नेहरू जी का जो मूड बार बार बदलता है उसको देख करके वो मुस्कुरा रहा हो, इनके ऊपर हंस रहा हो और इनके माइंड का जो फीवर है उसको कम कर रहा हो, ऐसा नेहरू जी को प्रतीत होता है। आगे बतलाया गया है पॉइंट नंबर फाइव में, spring was very pleasant in Dehradun. Dehradun में जो स्प्रिंग का मौसम था वो बहुत ही ज़्यादा प्लेजेंट था। And it was a far longer one than in the plains below. और ये प्लेन्स में जो समय होता है स्प्रिंग का उससे ज़्यादा लॉन्गर होता है। The winter had denuded almost all the trees of their leaves. अब ध्यान दीजिए कि हर एक पेड़ से विंटर ने क्या कर दिया था, तो जितने भी मतलब पत्ते थे उन सबको हटा दिया था। And they stood naked and bare, और वो उसी तरह से बिना पत्तों के खड़े थे। Even four magnificent peepal trees which stood in front of the Gaol gate much to my surprise dropped nearly all their leaves. यहाँ तक कि चार शानदार पीपल के पेड़ थे, उन्होंने भी अपना हर एक पत्ता जो है वो नीचे गिरा दिया। और वो पेड़ कहाँ थे तो जेल के गेट के ठीक सामने। Gaunt and cheerless they stood there, एकदम पतला चीयरलेस हो चुके थे। ये गॉन्ट मतलब होता है पतला और चीयरलेस मतलब कि नाखुश लग रहे थे पेड़ पौधे जो भी थे। Till the spring air warm them up, कब तक? जब तक कि स्प्रिंग का एयर जो है आया नहीं और उसको ठीक नहीं कर दिया फिर से। And sent a message of life to their innermost cells, और उनके हर एक सेल तक जो है जीवन नहीं फूंक दिया। मतलब ये हुआ कि जब तक स्प्रिंग नहीं आया था तब तक तो इनका पत्ता जो है वगैरह वो झड़ चुका था, लेकिन स्प्रिंग के आते ही हर एक पेड़ में जो है एक तरह से क्या हुआ, उसके सेल्स में जो है जान आ गई। Suddenly there was a stir, और अचानक से क्या हो गया तो एक हलचल हो गया। बोथ इन द पीपल्स, यहाँ तक कि पीपल के पेड़ में भी, एंड द अदर ट्रीज, और दूसरे पेड़ों में भी। And an air of mystery surrounded them as of secret operations going on behind the scenes.
और ऐसा लग रहा था कि कोई रहस्यमयी दुनिया है जो उनको चारों तरफ से घेरे हुई है और एक नया ही ऑपरेशन यहाँ पे चल रहा है जिससे कि कुछ नया ही देखने को मिलेगा। And I would be startled to find little bits of green peeping out all over them. और यहाँ पे नेहरू जी कहते हैं कि ये बहुत ही आश्चर्यचकित हो गए वहाँ पे जो छोटा-छोटा ग्रीन ग्रीन कलर का पत्ता जो है वहाँ पर जब उग रहा था वो देख करके। It was a gay cheering sight, मतलब ये बहुत ही खुशनुमा चीयर करने वाला साइट था। And then very rapidly the leaves, और तब बहुत ही तेज़ी से जो लीव्स वगैरह थे, पत्ते वगैरह थे, वुड कम आउट, वो बाहर आ जाएंगे। एंड इन देयर मिलियंस, लाखों की संख्या में, एंड ग्लिसन, और चमकेंगे इन द सनलाइट, सूर्य की प्रकाश में, and play about in the breeze, और हवा में खेलेंगे, मतलब हिलेंगे। How wonderful is the sudden change from bud to leaf, और कितना अच्छा जो है ये चेंज होता है, सडन चेंज होता है, मतलब तीव्र चेंज होता है, अचानक से चेंज हो जाता है बड से लीफ बनने में। पहले बड रहता है, उसके बाद लीफ बन जाता है।